मुंबई में रविवार शाम को मेकिन इंडिया वीक कारेकर्म के दोरान स्टेज में भिशन आग लगी आग इतनी जबरदस थी कि कुछ ही देर में पूरा पंडाल जलकर खाक हो गया इस हादसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है हादसे के वक्त कारेक्रम में महाराष्ट्र के सीम दिवेंदर फर्नविस बॉलिवूड एक्टर आमिर खान हीमा मालनी समेथ कई हस्तियां मौजूद थी आग से कुछ दिर पहले ही बॉलिवूड एक्टर अमिताब बच्चे ने अपना कारेक्रम भी पेश किया था इस हादसे में सभी सुरक्षित हैं महाराष्ट्र के मुख्यमंतरी दिवेंद फर्नविस ने पुलिस की सला के बावजूद घटनास्तल को छोड़ा नहीं और वह लगातार हालात पर नज़र रखे हुए हैं ताकि हर किसी की सुरक्षा को सुनिक्षित किया जा सके बता दें कि मुंबई के बांदरा कुला बिल्डिंग में मेकिन इंडिया वीक चल रहा है रविवार शाम को कारेक्रम के दोरान जब सांस्कृतिक कारेक्रम चल रहा था तब ही यह आग लगी बताया जा रहा है कि आग स्टेज के नीचे से लगी इससे वहां अफरा तफरी मच गई कारेकरम पेश कर रहे कलाकार और लोग तुरंत वहां से भाग खड़े हुए आग की वज़ा शॉर्ट सर्किट हो सकती है एक चश्मदीद ने बताया कि जब आग लगी उस समय स्टेज पर कारेकरम चल रहा था तभी आग भड़ की और हम जान बचा कर भाग निकलें इस आग ने कुछ ही देर में विक्राल रूप ले लिया दूसरे मंच भी इसकी चपेट में आ गए बता दें कि इस कारेकरम का उद्गाटन 13 जन्वरी को शुरू हुआ था कैमरा पर सन्वे नई दूबे के साथ शमा खान तटाइम्स 24 इंटू 7 नियूज बुंबई